नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। दोस्तों, हिंदी साहित्य से अगर आप एलटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, आज हम डिस्कस करने वाले हैं चंद्रलाल वर्मा जी को, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स लगातार मुझे मिल रहे थे कि मैम चंद्रलाल वर्मा वाला टॉपिक जो है उत्तराखंड के साहित्यकारों में कहीं नहीं मिल रहा है, तो इस पर आप वीडियो बनाइए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया भी था कि आ, मैंने लगभग उत्तराखंड के सभी साहित्यकारों को आपको आ, बताया है, उनको पढ़ाया है, लेकिन चंद्रलाल वर्मा जो कि मेरे नोट्स में नहीं थे और मैंने बहुत रिसर्च किया, बहुत ज़्यादा ढूंढा इनको और मुझे आ, उसके बावजूद ये कहीं मिल नहीं रहे थे। तो बड़ी मुश्किल से मैंने कहीं से इनको जो है ढूंढ खोज करके आपके लिए ये वीडियो मैं बना रही हूँ। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये प्रयास अच्छा लगेगा और आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और अपने कमेंट्स ज़रूर इस वीडियो पर देंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए, चंद्रलाल वर्मा चौधरी ये अपना नाम लिखते हैं और 1910 ईस्वी में इनका जन्म हुआ, 1966 में इनकी मृत्यु हुई थी। ठीक है, तो देखिए चंद्रलाल वर्मा जो चौधरी हैं उनका जन्म अल्मोड़ा में हुआ था, यानी कि कुमाऊं अंचल के ये कवि थे और या लेखक हैं। उनकी प्रारंभिक शिक्षा अल्मोड़ा में ही हुई। आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने के कारण वे उच्च शिक्षा ग्रहण न कर सके, परंतु स्वाध्याय से ही उन्होंने हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी एवं पुराण साहित्य का अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया। उन्होंने हिंदी एवं कुमाऊनी दोनों में लिखा है। कुमाऊनी गद्य पद्य में उनका आ, समान अधिकार था। उनकी रचनाओं में हिंदी कविता संग्रह हलचल। देखो, जो चंद्रलाल वर्मा थे उन्होंने हालांकि कुमाऊं में अपनी रचनाएं भी लिखी हैं, लेकिन कुछ रचनाएं ऐसी हैं जो उन्होंने हिंदी भाषा में भी लिखी हैं, जिनमें पहली रचना है हलचल 1940 में। इसके बाद बारह सौ सैंतालीस कुमाऊनी कहावतों का इन्होंने संग्रह किया है, जिसमें जिसका नाम दिया है इन्होंने प्यास। 1950 में इसका प्रकाशन हुआ था। तो देखो, ये इम्पोर्टेंट आपको ध्यान रखना है कि 1250 बहुत बड़ी संख्या है और उसमें उन्होंने देखो कुमाऊनी जो कहावतें हैं उसका एक संग्रह इन्होंने प्यास नाम से प्रकाशित करवाया था। ठीक है, तथा कुमाऊनी भाषा की कहावतें 1960 प्रमुख हैं। कुमाऊनी में लिखी उनकी फुटकर रचनाएं शक्ति, साप्ताहिक तथा कई अन्य स्थानीय पत्र पत्रिकाओं में भी प्रकाशित थी।
आ, उस समय जो कुमाऊं में एक पत्रिका निकलती थी, शक्ति पत्रिका, आ, उसमें इनकी जो जो साप्ताहिक पत्रिका थी उसमें इनकी इनकी रचनाओं का प्रकाशन होता था। परंतु इनकी अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे उनका कोई भी कुमाऊनी कविता संग्रह प्रकाशन में प्रकाश में नहीं आया, यानी कि उन्होंने कोई भी जो कविताएं थी लिखी तो हैं लेकिन वो प्रकाशित नहीं हो पाई। कुमाऊं में लिखी उनकी लोकप्रिय रचनाओं में जो उनकी कुमाऊं में लिखी गई फेमस रचना है उसको अगर हम देखें तो धार को पौ, तो धार में को पौ, ये आपको ध्यान रखना है। अब धार में को पौ का अर्थ वही लोग समझ पा रहे होंगे जो कुमाऊं अंचल से होंगे, जो कुमाऊं से मेरे वीडियो देख रहे होंगे। यदि आपको इसका अर्थ पता है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। आ, धार का मतलब तो समझ में आ रहा है, ऊंचाई से इसका तात्पर्य होगा, लेकिन पौ का मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो यदि आपको समझ में आ रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। शॉल, ये जो दो रचनाएं हैं ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है। इसके बाद है पौ प्याई पाव प्याऊ को प्रति पहाड़ की चोटी में स्थित पाव प्याऊ के प्रतीक एक प्रति एक प्यासे पर्वतारोही की भावनाओं को अभिव्यक्त करती हुई इसमें मतलब इसमें जो है जो प्याऊ के प्रति है ना उसमें एक जो पर्वतारोही है, प्यासा पर्वतारोही, तो उसकी जो भावनाएं हैं उसको इसमें अभिव्यक्त किया गया है। और यहाँ पे आप देख भी पा रहे होंगे, धार में को पाओ आखिन में रिटी रो उकाली ले घाटी सुकी मुखड़ी घामे ले। तो ये कुमाऊनी और थोड़ा हिंदी का मिश्रण इसमें शब्दावली है, तो आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उनकी शैली आलंकारिक एवं वैचित्र्यपूर्ण है। कोमल भावनाओं की अभिव्यक्ति में उनका सटीक शब्द विन्यास एक गहरा एहसास जगाता है। 1948 ईस्वी में गांधी जी के मृत्यु पर जब सारा देश शोक में डूबा हुआ था, तब उनकी मृत्यु पर व्यक्त चौधरी जी उद्गार चौधरी जी का उद्गार अत्यंत मर्मस्पर्शी है। गांधी जी की मृत्यु का ऐसा करुण दृश्य अन्यत्र देखने को नहीं मिलता, जब शून्य भी शून्य सुन्न हो गया। तो देखिए यहाँ पे जब गांधी जी की मृत्यु हुई थी तो उस समय इन्होंने ये रचना जो लिखी थी उसकी कुछ पंक्तियाँ हैं। सुन्न लग सुन्न भयो हंसा लग सुन्न, सुन्न सुन्न ठौर ठौर जाई ताई सुन, सुन्न होणी पूछो मैले के है रो छह सुन्न, भुकुरी भुकुरी कयो बापो भया सुन। तो कुमाऊनी भाषा में ये लिखा गया है। तो कहीं ना कहीं इसका जो अर्थ है वो ये निकल के आ रहा है कि जब महात्मा गांधी जी की मृत्यु हो गई तो वो कहना चाह रहे हैं कि पूरी दुनिया जो है वो सुनसान हो चुकी है, नीरस हो चुकी है, ठीक है। तो देखिए कुमाऊनी भाषा को जिस तरह से का साहित्य स्वरूप साहित्यिक स्वरूप चौधरी जी ने प्रदान किया उसकी तुलना रीतिकालीन कवि बिहारी से की जाए तो अत्युक्ति ना होगी। यानी कि रीतिकाल में जो बिहारी थे उनके काव्य से जो है इनके काव्य की तुलना की जा रही है। तो एक क्वेश्चन आपको यही ध्यान रखना है कि कुमाऊं के कौन से कवि ऐसे थे जिनके काव्य की तुलना रीतिकालीन कवि बिहारी से की जाती है। तो ये आपको आ, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए जिस तरह छायावादी कवियों ने खड़ी बोली को कोमलकांत रस पदावली का संस्कार प्रदान किया, उसी तरह खसपर्जिया को भी चौधरी जी ने संस्कारित किया। तो खसपर्जिया जो कि मैंने आपको कुमाऊनी जब भाषाएं और बोलियां मैं पढ़ा रही थी तो मैंने उसमें क्या बताया था कि कुमाऊनी बो, बोली की जो उपबोली है खसपर्जिया, तो इसमें जो है खसपर्जिया में चंद्रलाल वर्मा चौधरी ने लिखा था। तो ये दूसरा क्वेश्चन इम्पोर्टेंट आपको यहाँ से ध्यान रखना है कि चंद्रलाल वर्मा ने जो है कुमाऊनी की खसपर्जिया बोली में लेखन किया था, ठीक। उनके रचना वैशिष्ट्य का को उद्घाटित करते हुए त्रिलोचन डॉक्टर त्रिलोचन पांडे ने लिखा है, वर्मा जी की विशेष ख्याति उनके उनके मौलिक गीतों से हुई। कुमाऊनी की एक एक उक्ति को लेकर नवीन प्रसंगों की उद्भावना करते हुए श्रोताओं को मंत्रमुग्ध करना और हंसाना उनका प्रमुख गुण था। साहित्यिक दृष्टि से उनके गीतों में जो भावक भावात्मक गहराई है वही उन्हें अधिक स्थायी बनाती है। उन्हें एक एक शब्द की शक्ति का पूरा ज्ञान था, अतः उनके शाब्दिक प्रयोग अत्यंत सटीक और मूक विधान करने वाले होते थे। कुमाऊनी भाषा और उसका साहित्य, ये जो उन्होंने जो रचना की है ये तो खैर उसकी पृष्ठ संख्या है। गद्य के अलावा कुमाऊनी गद्य के क्षेत्र में भी उनका महत्वपूर्ण योगदान है। प्याऊ की भूमिका, जो प्याऊ की पौ था उसकी भूमिका में विज्ञप्ति तथा आलोचना शीर्षक के अंतर्गत उन्होंने गद्य का जो आ, जो नमूना प्रस्तुत किया है उसका कुमाऊनी गद्य के विकास के दृष्टि से ऐतिहासिक महत्व है। तो देखिए चंद्रलाल वर्मा के विषय में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ें उभर कर यहाँ नहीं आ रही हैं। जो ये नोट्स जो ये मुझे मिला है तो क्योंकि मुझे ऐसी कोई बहुत ज़्यादा वैसी चीज़ लग नहीं रही है कि जो आपसे पूछी जाए, लेकिन एक दो चीज़ यहाँ से आपको ध्यान रखनी है जो मैंने अभी बताई है, और दूसरी जो है इनकी जो दो तीन रचनाएं जो है ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट जो आएंगे अगर तो वो यहीं से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। हलचल 1940 में हिंदी में लिखा गया है, इसको ध्यान रखेंगे आप, ठीक। और कुमाऊनी कहावतों का संग्रह है प्यास नाम से 1950 में, और उसमें कुल कितनी कहावतें हैं 1247, तो ये आपको ध्यान रखना है। इससे ज़्यादा आपसे कुछ पूछा नहीं जाएगा, यही इनके बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट यही है। उम्मीद है आपको सेशन पसंद आया होगा। यदि थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं किसी अगले टॉपिक में। आपका कौन सा टॉपिक है जो आपको टफ लगता है या जिस पर आप वीडियो चाहते हैं वो भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा, चाहे वो व्याकरण हो चाहे वो साहित्य हो। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहें, अपना और अपनों का ध्यान रखें। नमस्कार।